नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से सुपर टेस्टी और सुपर क्रिस्पी नाश्ता। हेल्दी तो है ही क्योंकि गेहूं के आटे से बना है। देख सकते हैं आप, बहुत ही क्रिस्पी बना है। इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है।
तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, सबसे पहले हम बनाएंगे स्टफिंग। उसके लिए आपको लेने हैं उबले हुए आलू। आलूओं को बहुत ज़्यादा मत उबालिएगा और अब इन्हें कद्दूकस करने के बाद इसमें डाल दीजिए धनिया पाउडर, साथ में हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला और सारे मसाले मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखे हुए हैं, आप चेक कीजिएगा। थोड़े से डाल दिए इसमें Chilli flakes या कुटी हुई लाल मिर्च, साथ में डाल लीजिए अदरक और लहसुन बिल्कुल बारीक कटा हुआ। अगर आप लहसुन नहीं खाते स्किप कर लीजिए। बारीक कटा हुआ हरे धनिया की पत्तियां डालेंगे, साथ में बारीक कटी हुई हरी मिर्च, ये आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और थोड़ा सा डालेंगे आमचूर पाउडर। अगर आपके पास चाट मसाला है फिर आप चाट मसाला भी डाल लीजिए। ये देखिए मैंने चाट मसाला भी डाल लिया है। और एक चौथाई छोटा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर, साथ में डालेंगे उबले हुए या फ्रोज़न मटर और दो से तीन चम्मच डालेंगे पनीर के बिल्कुल बारीक टुकड़ों में काटा हुआ। और ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा डाल देंगे हल्दी का पाउडर और बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें हम नमक नहीं डालेंगे, नमक हम एंड में डालेंगे। तो थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो उसे भी स्किप कर सकते हैं। स्टफिंग हमारी तैयार है। अब इसे हम स्टीम करेंगे। तो इसके लिए आप किसी छन्नी को या जाली को, प्लेट को ग्रीस कर लीजिए तेल से। और ये है हमारे पास गेहूं का आटा, जो कि मैंने पहले से ही गूंद कर रखा हुआ था फ्रिज में, तो थोड़ा सा टाइट हो गया है, इसलिए हल्का सा इसको मसल लीजिए। आटा बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं होना चाहिए। आप देखिए स्टफिंग में डाल लीजिए नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। देखिए अगर हम पहले नमक डाल देते ना तो हमारी स्टफिंग जो है वो लूज़ हो जाती है। तो बस आपको क्या करना है कि जैसे आप रोटी बनाते हैं ना, उसी तरह से आटा स्प्रिंकल कीजिए और बड़ी सी रोटी बना लीजिए। ध्यान रखिएगा कि आटा जो है लूज़ मत रखिएगा, नहीं तो आपको हैंडल करने में प्रॉब्लम आएगी। जैसे आप रोटी बेलते हैं ना, वैसे ही रोटी बेलनी है, लेकिन बड़ी रोटी बेलिएगा। अब आप लगा लीजिए ऊपर से टोमेटो केचप और थोड़ी सी मैं लगा रही हूँ चिल्ली सॉस, जिससे कि थोड़ा चटपटा सा इसमें टेस्ट आएगा। आप चाहें तो मायोनीज भी लगा सकते हैं। घर में हरी चटनी बनी हुई है तो हरी चटनी भी लगा सकते हैं। बस अब आपको स्टफिंग इसमें भरनी है, जितनी आपको स्टफिंग चाहिए। इसमें थोड़ी ज़्यादा स्टफिंग ही अच्छी लगती है। अब आप इसे चारों साइड से इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। हल्की सी मैं यहाँ टोमेटो केचप लगा रही हूँ, जिससे कि टेस्ट भी अच्छा आएगा और पेस्ट भी हो जाएगी। अब हल्के हाथों से इस तरह से इसको फोल्ड कीजिएगा। बहुत ज़्यादा लूज़ इसको नहीं रखना है। लूज़ रखेंगे ना तो जब आप इसे काटेंगे तो फिर स्टफिंग बाहर को आ जाएगी। हल्का हल्का दबाते भी रहिएगा। और ये देखिए अच्छे से पेस्ट हो गया। थोड़ा सा इसको इस तरह से पिंच कर लीजिए। टोमेटो केचप थोड़ी बाहर को आ रही थी तो मैंने थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करके इस तरह से पिंच कर लिया है।
अब आपको क्या करना है, इसी तरह से सारे रोल्स जो हैं वो बना लेने हैं और इसे रख लीजिए ग्रीस की हुई प्लेट में। अब मैं आपको एक फटाफट से और दिखा देती हूँ जिसमें कि मैं चीज़ डाल रही हूँ। तो चीज़ डालना ऑप्शनल है, लेकिन बच्चे पसंद करते हैं तो आप चीज़ भी डाल सकते हैं। फटाफट से इसको रैप कर लीजिएगा और अब हम इसे स्टीम करेंगे। पहले थोड़ा सा ऊपर से तेल लगा लीजिए। स्टीमर को मैंने गर्म होने के लिए देखिए रख दिया था, तो पानी जो है गर्म होना चाहिए। फिर आप प्लेट को इसमें रख लीजिए। अब मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट तक इसे पका लीजिए और 15 मिनट के बाद ये देखिए काफ़ी ये फूल गए हैं, काफ़ी फ्लफ़ी हो गए हैं और ये अच्छे से पक भी गए हैं। आप चाहें तो टूथपिक से देख सकते हैं, लेकिन ज़रूरत नहीं है। अब इसको ठंडा होने देंगे। जितनी देर में हम बनाएंगे मैदे का घोल, तो इसमें आप पानी डालकर लम्स फ्री घोल बना लीजिएगा। थोड़ा सा इसमें नमक भी डाल लीजिए। और हाँ, जो हमने आटा गूंद कर रखा था ना, उसमें थोड़ा सा नमक मैंने डाला था। अब बस क्या करना है आपको कि जो स्टीम किए हुए हमने रोल बनाए थे ना, वो काट लेने हैं अपनी मनपसंद शेप में। ये देखिए दो तरह से मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से आप इसे काट सकते हैं। तो पतले पतले स्लाइसिस में इसको काटना है। मैंने थोड़े मोटे रखे हैं क्योंकि देखने में थोड़े अच्छे लगेंगे, लेकिन आप थोड़े पतले काटिएगा, ये मैं आपको सजेशन दे रही हूँ। बाकी आप ऐसे भी काट सकते हैं, ऐसे भी अच्छे लगते हैं, ऐसी बात नहीं है। और हाँ, इन्हें आप ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि स्टीम किए हुए हैं, लेकिन इन्हें हम फ्राई भी करेंगे। तो ये देखिए दूसरी तरह से आप ऐसे भी इसे काट सकते हैं, आसानी से कट जाते हैं, बहुत ही टेस्टी ये बनते हैं। तो बस इस तरह से काटने के बाद इन्हें आप गर्म तेल में फ्राई कर लीजिए। तेल जो है बहुत ज़्यादा खौलता हुआ भी नहीं होना चाहिए। मीडियम हाई फ्लेम पर इसे हम फ्राई करेंगे, लो फ्लेम नहीं करनी है। अगर हम लो फ्लेम करते हैं ना तो हमारे जो स्नैक्स है वो तेल ज़्यादा पीती है। अब डिप कर लीजिए स्लरी में। स्लरी बहुत ज़्यादा थिक नहीं है, देख सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा थिक स्लरी भी नहीं रखनी है। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पर इनको आप फ्राई कर लीजिए, झटपट से फ्राई हो जाते हैं। तो दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ इसे आप लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और हाँ, कमेंट बॉक्स में ये भी लिखिएगा कि आप मेरा वीडियो दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आगे भी बहुत सी अच्छी अच्छी रेसिपी आने वाली है। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद घंटी वाले बटन को जरूर दबाइएगा, तभी मेरा वीडियो आपके पास पहुंच पाएगा। तो लीजिए हमारी super tasty super crispy snacks तैयार है। ये देखिए, आवाज़ सुनिए, है ना एकदम क्रिस्पी। तो बस इसे आप चटनी के साथ या सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।